नमस्कार, मैं Rishabh A Grover तहे दिल से स्वागत करता हूं आप सभी का फिर से आपके ही अपने चैनल पर। और आज हम समझने आए हैं कि 9 October 2024 से लेके 4 February 2025 का समय क्यों खास है। ये समय इसलिए खास है क्योंकि ये मौका देगा आपको अपनी लाइफ में फाइनेंशियली आगे बढ़ने का। जिन लोगों की शादी नहीं हो रही है उनको मौका देगा, शादी के रिश्ते आने शुरू हो जाएंगे और साथ में जो कपल्स conceiving के लिए ट्राई कर रहे हैं उनके लिए भी टाइम बहुत अच्छा है। जो बच्चे एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं, जिनके एग्जामिनेशन आने वाले हैं, उनके लिए भी समय बहुत अच्छा है। तो क्या करना है उसके हिसाब से इस हम वीडियो को आगे लेके जाएंगे और समझेंगे कि आपकी राशि के अनुसार जो Jupiter Retrograde है उसका क्या इम्पैक्ट आपकी ज़िंदगी पर पड़ने वाला है। सबसे पहले समझ लेते हैं कि Jupiter Retrograde आखिर होता क्या है। Jupiter one of the biggest planets of solar system. एक ऑप्टिकल इल्यूजन होता है, जब हम देखते हैं धरती से ऐसा लगता है कि जुपिटर जो है वो रिवर्स डायरेक्शन में चल रहे हैं, इसे कहा जाता है Retrograde. और ये मौका देता है आपको लाइफ में लर्निंग्स हासिल करने का, एक लर्निंग अपॉर्चुनिटी देता है जिसमें आप बहुत कुछ सीख कर, आप और मैं बहुत कुछ सीख कर समझ कर ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हैं और इन लर्निंग्स को हासिल करके हम ज़िंदगी में फाइनेंशियली आगे बढ़ सकते हैं। साथ में ये मौका देता है लाइफ में आगे बढ़ने का, रिलेशनशिप्स में और शादी करने में, घर लेने में, और जो लोग conceiving के लिए ट्राई कर रहे हैं उनके लिए भी ये टाइम बहुत शुभ होता है, जैसे मैंने बताया। क्यों होता है इसको थोड़ा सा और बैकग्राउंड में जाके समझ लेते हैं। जुपिटर जो Retrograde हुए हैं इस बार दो नक्षत्र में हुए हैं, मृगशीर्ष नक्षत्र जो मंगल से गवर्न रहता है और दूसरा रोहिणी नक्षत्र जो मून से गवर्न रहता है। मंगल यानी भूमि, मून यानी इमोशंस। तो ये जो समय है बहुत सारे लोगों को नया घर बनाने का मौका देगा। अगर आप घर लेने की सोच रहे हैं तो ये समय आपके लिए अच्छा हो सकता है। रोहिणी नक्षत्र क्योंकि मून को रिप्रेजेंट करता है, इमोशंस को रिप्रेजेंट करता है, तो ये जिन लोगों की शादी नहीं हो रही है या रिश्तों में प्रॉब्लम आ रही है उसे भी ठीक करने का ये मौका देगा। इसके साथ साथ वृषभ राशि में Jupiter Retrograde है, यानी वृषभ राशि जो है वीनस से गवर्न रहती है, which is the number of cash flow, तो फाइनेंसेस को ठीक करने का भी ये मौका देगा। आगे बढ़ने से पहले आप समझ लीजिए कि इस Jupiter Retrograde में आपको अपने घर और ऑफिसेज में क्या चेंजेस लेके आने हैं। तीन सबसे में इंपॉर्टेंट चेंजेस हैं, अगर आप ले आए तो जुपिटर की जो ब्लेसिंग्स है वो आपको ज़रूर मिलेंगी। सबसे पहले आपको अपने घर का नॉर्थ ईस्ट या अपने ऑफिस का नॉर्थ ईस्ट बिल्कुल साफ करके रखना है, स्पिक एंड स्पैन रखना है। वहाँ पे अगर कुछ भी कूड़ा करकट है, स्क्रैप है, तो उसको इसी वक्त आप हटा दीजिए। फ्रेश पेंट अगर नॉर्थ ईस्ट को कर सकते हैं तो वाह क्या बात है। इसके अलावा घर के अंदर और ऑफिस के अंदर पीले रंग के फूलों की सजावट ज़रूर करें। It helps to boost serotonin, आपका मूड अच्छा रहेगा, आप सही समय पर सही फैसला ले पाएंगे and right decision at the right time is the recipe for success. तीसरी चीज़ है कि आपको अपनी वाणी में यानी वर्बली आप जिस भी भाषा को मानते हैं उस भाषा के अंदर, या जिस भी आप भजन को करते हैं, आरती को करते हैं, 5 बजे से 8 बजे शाम को अपने ऑफिस में नहीं तो अपने घर में आपको भजन कीर्तन ज़रूर करना है। अगर आप खुद से नहीं कर सकते तो जब भी आप घर आते हैं, जिस समय घर आते हैं उस समय 5 से 10 मिनट किसी भी गुरु की वाणी, जिन गुरु को आप मानते हैं उन गुरु की वाणी अपने घर अपने ऑफिस में ज़रूर चलाइए। Let the positive vibration of words be in the surroundings. इस तरीके से आप जुपिटर की ब्लेसिंग्स अपने घर में अट्रैक्ट कर सकते हैं फॉर द नेक्स्ट 140 डेज। अब समझ लेते हैं कि 9 October 2024 से लेके 4 February 2025 तक कौन सी 12 राशि हैं जिनके ऊपर जुपिटर का इंपैक्ट होने वाला है और क्या वो गोल्डन remedies हैं जो आपको करनी चाहिए अपनी लाइफ में। आइए अब समझ लेते हैं कि 12 राशियां कौन सी हैं और उसके ऊपर Jupiter Retrograde का क्या इंपैक्ट रहने वाला है। मैं जो बता रहा हूं आपको राशि अनुसार बता रहा हूं, यानी जन्म राशि अनुसार। आप अपने moon sign, sun sign, ascendant के हिसाब से सुन के इन सजेशंस को फॉलो कर सकते हैं। मान लेते हैं कि आपका जो मून साइन है वो एक्वेरियस है और सन साइन लियो है, दोनों के सजेशन सुन सकते हैं और जिसके साथ आप ज़्यादा रेजोनेट करते हैं उसे आप अपनी लाइफ में फॉलो कर सकते हैं। तो आइए बात करते हैं सबसे पहले हम एरीज राशि की। एरीज राशि जो है मंगल से गवर्न रहती है और Jupiter Retrograde है। इसका क्या मतलब है? सबसे पहले आपको अपनी बोल वाणी पर काबू रखना है, आपको अच्छे शब्दों का प्रयोग करना है और कोशिश करें नेटवर्किंग इवेंट्स में जाने की। ऐसे लोगों से बातचीत बढ़ाएं जिनसे आपका काम बढ़ सकता है। नए लोगों के साथ, इंडस्ट्री पीयर्स के साथ, कॉलीग्स के साथ, वेबिनार्स में, सेमिनार्स में जाइए और लाइक माइंडेड लोगों के साथ कनेक्ट कीजिए। दूसरी बात यह है कि इस समय पे आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है फाइनेंशियल एडवाइस लेना, प्रोफेशनल फाइनेंशियल एडवाइस लेना। किसी भी फाइनेंशियल एडवाइजर के पास जाइए और अपने गोल सेट कीजिए कि मैं अगले 5 साल में क्या करना चाहता हूँ या चाहती हूँ, या अगले 10 साल में क्या करना चाहता हूँ या चाहती हूँ। इस समय पे की गई फाइनेंशियल प्लानिंग आपको ज़िंदगी में बहुत सफलता देती है और आपको आपकी मंजिल के करीब लेके जाती है। आपको क्या करना है, गोल्डन रेमेडी क्या है एरीज के लिए? छोटी छोटी दो remedies हैं। सबसे पहले खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ या शहद खा लें अगर आपको डायबिटीज़ नहीं है तो। और इसके अलावा दूसरी चीज़ है कि आप किसी भी गुरु घर में जाके, अब वो चाहे गुरुद्वारा है या किसी गुरु का आश्रम है, वहाँ पे जाके सफाई की सेवा कर सकते हैं। अगर आप फिजिकली नहीं जा सकते तो गुरु के आश्रम की तरफ आप कुछ डोनेशंस भी कर सकते हैं। ये भी आपको बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट जुपिटर का अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करने का मौका देगा। अगली राशि है वृषभ, टॉरस, यानी जिस राशि के अंदर खुद Jupiter Retrograde है। अब टॉरस जो है वीनस से गवर्न रहती है, तो ऐसे में आपको खासकर ध्यान रखना है अपने रिलेशनशिप्स का। रिलेशनशिप्स में बहस ना होने दें। लॉन्ग डिस्टेंस अगर रिलेशनशिप में है तो कोशिश करें कि फ़ोन पे ज़्यादा बात ना करें, फेस टू फेस बात करें, ताकि सामने वाला आपके शब्दों के साथ आपके चेहरे के एक्सप्रेशन को भी देख पाए। ऐसे करने से आपके मिसअंडरस्टैंडिंग के चांसेस कम हो जाएंगे। और साथ ही साथ अगर आप साथ बैठ के अपने पार्टनर के फिजिकल प्रॉक्सिमिटी में कोई बात करेंगे तो आपके मिसअंडरस्टैंडिंग के चांसेस यहाँ पे भी कम हो जाएंगे। वीनस के साथ जुपिटर का कॉम्बिनेशन है तो यहाँ पे मौका मिलता है आपको करियर में आगे बढ़ने का। अगर आप इंटरव्यू की तैयारी अच्छे से करते हैं या अगर आपको कोई एग्जाम है उसकी तैयारी अच्छे से करते हैं तो आपको इसमें सफलता ज़रूर मिल सकती है। ध्यान क्या रखना है कि आपको अपनी वर्बली तैयारी करनी है। You have to be articulate, learn new words and find the right adjectives. अपनी कॉन्वर्जेशन को पहले प्रैक्टिस करके फिर इंटरव्यू देने जाइए, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। छोटी छोटी दो remedies आपके लिए भी जो आप कर सकते हैं। सबसे पहले कोशिश कीजिए कि फ्राइडे के दिन आप कोई भी सफ़ेद चीज़ का, चाहे वो दूध है या दूध से बनी हुई कोई भी मिठाई है, उसका डोनेशन कर सकते हैं ओवर द नेक्स्ट 140 डेज। और दूसरी चीज़ है कि आप खुद से अपने कमरे की साफ़ सफाई का बहुत ध्यान रखें। अपने कमरे को नीट एंड क्लीन रखें, अपने बेड को नीट एंड क्लीन रखें। बेड के अगर नीचे भी कुछ गंदगी है तो उसे भी साफ करके रखें। This will also bring positive impact of Jupiter for you for the next 140 days. अगली राशि है मिथुन राशि, जेमिनाई राशि, which is governed by Mercury. तो जेमिनाई के लोगों को बहुत सारा घूमना फिरना मिलेगा, ट्रैवल का टाइम है। Jupiter will make you travel places, बहुत सारी जगह आपको लेके जाएंगे, नए एक्सपीरियंसेस करने का मौका मिलेगा। और अगर आप किसी वजह से ट्रैवल नहीं कर पाते हैं तब भी you must visit new cafes, new restaurants, new places where you have not been. नई जगह पे जाएंगे तो नई ऊर्जा का संचार आपको होगा, न्यू आइडियाज़ आपको आएंगे और उन न्यू आइडियाज़ पे अगर आप काम करेंगे तो डेफिनेटली आपको फ़ायदा होगा। ये समय बहुत अच्छा है कोई नया कोर्स करने के लिए। अगर आप किसी नए कोर्स में एनरोल करते हैं तो इसके साथ साथ ही आप देखेंगे कि नई सोच, नई ऊर्जा आपको नई अपॉर्चुनिटीज तक लेके जाएगी। If you are planning for a job change, this phase is very good, can get you good results as well. तो प्लान जरूर करना है। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि हमने तीन राशियों की बात कर ली है, लेकिन हम जो ये बात कर रहे हैं राशि अनुसार बात कर रहे हैं। राशि जो होती है जेनेरिक होती है। अगर आप चाहते हैं कि स्पेसिफिक एडवाइस आपको मिले तो उसके लिए आप कंसल्ट भी कर सकते हैं। कंसल्टेशंस के लिए हमारा सिर्फ एक ही नंबर है, that is seven three one zero eight three six one zero eight. इस पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं और अपनी कंसल्टेशंस को बुक कर सकते हैं। कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं कि हम आप तक कैसे पहुंचें, इसलिए मैं आपको नंबर बता रहा हूं। आज तक मैं कभी इसको प्रमोट नहीं करता हूं, लेकिन सिर्फ आपकी सहूलियत के लिए अगर आप मुझ तक पहुंचना चाहते हैं तो ये नंबर आप नोट करके रखते हैं। इसके अलावा किसी और नंबर पे आपको पेमेंट्स नहीं करनी है, नहीं आपको मैसेज करना है। Seven three one zero eight three six one zero eight is the only number. आइए अब बात करते हैं कर्क राशि की, कैंसर की, which is governed by moon. यहाँ पे कैंसेरियंस को थोड़ा सा संभलने की जरूरत है क्योंकि आपको मानसिक तनाव रह सकता है। क्यों रह सकता है? क्योंकि आपकी ओवर थिंकिंग की आदत है और इस समय वो ओवर थिंकिंग की आदत बढ़ जाएगी। तो ध्यान देने वाली बात यह है कि इस समय पे आपके कुछ सोचने से कुछ बदलने वाला नहीं है, तो सोचिए कम, आराम ज़्यादा कीजिए। Focus more on resting and less on thinking. इसके अलावा आप अगर पानी का डोनेशन करते हैं, प्यासे को पानी पिलाते हैं, चाहे वो इंसान है या जानवर है, तो आपके लिए बहुत कमाल का ये समय जो है कैश फ्लो लेके आएगा। आपके जो रुके हुए काम हैं वो बनते हुए नजर आएंगे। और अगर आपको किसी से पैसे वापस लेने हैं, आपने किसी को पैसे उधार दिए हैं वो वापस लेने हैं, तो भी इस समय पे अगर वो पैसे आप मांगते हैं तो वापस मिलने की संभावनाएं ज़्यादा हो जाएंगी। फाइनेंशियल एडवाइजेज लेके आगे बढ़िए। इस समय पे फाइनेंशियल प्लानिंग करने का बहुत अच्छा समय है। आज की की गई इन्वेस्टमेंट आपको कल को मुनाफा ज़रूर देगी। इसके अलावा पेट की तकलीफों को थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। बाहर का खाना अवॉइड कीजिए, बाहर का पानी अवॉइड कीजिए।
अगली राशि है लियो यानी सिंह राशि, और ये जो समय है अगले 140 दिन का आपके लिए golden पीरियड है। बहुत अच्छा टाइम है आपके लिए to attract wealth into your life. Business करते हैं तो काम बढ़ेगा, जॉब करते हैं तो प्रमोशन होने के चांसेस हैं। क्या करना है, सिर्फ आपको अपने बॉसेस के साथ अच्छा रिलेशन बना के रखना है। बिजनेस में है तो अपने क्लाइंट्स के साथ अच्छा रिलेशन बनाइए, जाके लोगों को फिजिकली मिलिए, बॉस के साथ बैठिए, डिस्कशन कीजिए, एंड साथ ही साथ अपनी यूनिफॉर्म पे यानी अपने अटायर पे बहुत ध्यान दीजिए। जितनी क्रिस्प आपकी यूनिफॉर्म होगी उतनी ज़्यादा अच्छी आपकी ग्रोथ होगी। छोटी छोटी दो remedies आप भी कर लीजिए। थर्सडे के दिन 12 किलो का डोनेशन आपको करना है। This will attract again abundance and sweetness in your life. और दूसरी चीज़ है कि आपके चाहे बॉयफ्रेंड है, गर्लफ्रेंड है, हस्बैंड है, वाइफ है, जो भी आपके पार्टनर है, अगर पार्टनर नहीं है तो अपने माँ बाप के लिए आप फ्राइडे के दिन कुछ भी मीठा खाना लेके जाते हैं या घर पे बनाते हैं तो that can also attract a lot of compatibility and abundance in your relationships as well. Virgo की बात करते हैं, कन्या राशि की बात करते हैं, which is governed by Mercury. आप लोगों को थोड़ा सा अपनी फिटनेस पे ध्यान देना है, हेल्थ पे ध्यान देना है, क्योंकि पेट से रिलेटेड तकलीफें आपको बॉदर कर सकती हैं। वेट फ्लक्चुएशंस भी इस समय पे देखा जाता है, स्पेसिफिकली फीमेल्स के लिए हार्मोनल फ्लक्चुएशन इस समय पे ज़्यादा हो सकती है। अगर आप शादीशुदा हैं, कंसीव करने के लिए कोशिश कर रहे हैं तो ये समय आपके लिए बहुत अच्छा है। नया घर, नई प्रॉपर्टी, नई गाड़ी लेने के लिए भी समय आपके लिए बहुत अच्छा है। तो अगर आप कुछ नया करने की कोशिश कर रहे हैं, प्लान कर रहे हैं, तो रिजल्ट्स आपको ज़रूर मिलेंगे। छोटी छोटी दो remedies आपको भी करनी है। सबसे पहले कोशिश कीजिए कि आप अपने किसी टीचर को फ़ोन करके thank you बोलें, नहीं तो उन्हें कोई गिफ्ट भेज सकते हैं। That will be very very helpful for you and it will help to attract. दूसरी चीज़ ये करना है कि आपको प्लानिंग करनी है कि अपने काम को कैसे बढ़ाना है। ब्रेनस्टॉर्मिंग कीजिए, अपने टीम के साथ बैठिए, अपने कॉलीग्स के साथ बैठिए और समझिए कि आगे आने वाले एक हफ्ते में, आने वाले एक महीने में और आगे आने वाले 140 दिन में, जो जुपिटर का समय है, आपको कैसे हर एक दिन को जीतना है। जितनी अच्छी प्लानिंग करेंगे उतना ही अच्छा रिजल्ट आपको इस फेज में ज़रूर मिलेगा। अगली बात करते हैं हम तुला राशि की, लीब्रा की, which is again governed by Venus and partly governed by Saturn as well. ये लोग बहुत कम बात जानते हैं कि जो लीब्रा राशि है वो वीनस और सैटर्न दोनों से गवर्न होती है। तो यहाँ पे आपको थोड़ी सी ध्यान देने की जरूरत है कि रिश्तों में थोड़ी सी खटास आ सकती है, लेकिन एट द सेम टाइम देखिए पेशेंस से क्या नहीं जीता जा सकता। थोड़ा सा पेशेंस रखिए। अगर आपको लग रहा है कि मुझे अभी कोई लड़ाई लड़नी है, बात बोलनी है, तो मत बोलिए। Have patience, sleep over it. दो दिन निकल जाने दीजिए, फिर उसके बाद बात कीजिए। देखिए आपकी बात जो है वो आपके पार्टनर को समझ भी आएगी और, और आप विवाद से बच भी पाएंगे। इसके साथ साथ अगर आपको नई अपॉर्चुनिटी की कोशिश कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो हो सकता है उसमें समय लगे कन्वर्ट करने के लिए, लेकिन कन्वर्ट ज़रूर होगी। तो कीप परसिस्टिंग, कीप परसुइंग, और साथ ही साथ अच्छी लैंग्वेज का प्रयोग भी आपको करना है।
आप परसिस्ट करते रहिए, परस्यू करते रहिए, अपने आप रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। दो छोटी-छोटी remedies आपको भी करनी है। क्या करना है? सबसे पहले कोशिश करें कि किसी भी सफ़ेद चीज़ का डोनेशन आपको फ्राइडे के दिन करना है। दूध की बनी हुई कोई भी मिठाई आप फ्राइडे के दिन लोगों को खिला सकते हैं, डोनेट कर सकते हैं, नहीं तो मंदिर में भेंट कर सकते हैं, बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा आपने क्या करना है कि फ्राइडे के दिन ही अपने घर की साफ सफाई आप खुद से कर लें। This will help you to attract peace, emotionally satisfied रहेंगे और साथ ही साथ लड़ाई झगड़े के चांसेस कम रहेंगे, तो आपका मन शांत रहेगा, दिमाग शांत रहेगा, अच्छे समय पे अच्छे फैसले आप ले पाएंगे। आपके लिए मेटल्स में इन्वेस्ट करने के लिए बहुत अच्छा टाइम है, तो सोने चांदी में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं over a period of time, over the next 140 days, और इसे अगर लॉन्ग टर्म के लिए रखेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट आपको मिल सकता है। इसके बाद बात आती है स्कॉर्पियो की, यानी वृश्चिक राशि, जो कि अगेन गवर्न्ड है बाय प्लेनेट मार्स। और जैसे मैंने आपको बताया, जुपिटर और मार्स का कॉम्बिनेशन जो है बहुत सक्सेसफुल होता है। तो स्कॉर्पियोस के लिए ये टाइम है प्रोफेशनली ग्रोथ करने का, काम को आगे बढ़ाने का, नई जगह इंटरव्यूज देने का और नई अपॉर्चुनिटीज तलाशने का। लेकिन इसके साथ साथ ध्यान रखना है आपने कि आपको किसी गुरु का आशीर्वाद लेके ही आगे बढ़ना है। तो आपके जो दिन की शुरुआत है वो किसी गुरु की वाणी सुनने से होनी चाहिए, किसी गुरु की बात सुनने से होनी चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो डेफिनेटली आपको सक्सेस आपकी लाइफ में ज़रूर मिलेगी। छोटा सा पीस गुड़ का या शहद का खाने के बाद ज़रूर खाइए, that will bring prosperity to you, abundance to you, और आपकी भाषा में मिठास घोलेगा। आप वेडनेसडे के दिन अगर किसी नई अपॉर्चुनिटी को अप्लाई करेंगे ओवर द नेक्स्ट 140 डेज तो उसके कन्वर्ट होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। सैजिटेरियस की बात करते हैं, धनु राशि की बात करते हैं, which is governed by Jupiter itself, और जुपिटर खुद ही Retrograde है। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। ध्यान किस बात का देना है कि आपकी हेल्थ निग्लेक्ट नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी हेल्थ इस फेज में निग्लेक्ट होती है तो आपको थोड़ा सा सफ़र ज़्यादा करना पड़ेगा। हार्मोनल फ्लक्चुएशंस हो सकती हैं फीमेल के केसेस में, और मेल्स को स्टमक रिलेटेड इश्यूज हो सकते हैं, डायबिटीज़ और थायराइड जैसे फंक्शन जो हैं वो फ्लक्चुएट कर सकते हैं, बीपी कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम आ सकती है। तो इस समय पे थोड़ा सा ध्यान देंगे, अपनी हेल्थ का खान पीन पे ध्यान देंगे। जुपिटर जो है वेट गेन को भी दर्शाता है, तो ऐसे समय पे जितना कोशिश करें वेट कम करने की उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। नए काम के लिए, नई चीज़ें लेने के लिए, गाड़ी है, घर है या कुछ और एक्सेसरी इलेक्ट्रॉनिक्स है, बहुत अच्छा समय है ये। तो डेफिनेटली अगर आप कोई बहुत समय से कोई चीज़ चाह रहे थे, मन में आपकी इच्छा थी कि नहीं मुझे टॉप ऑफ द लाइन चीज़ लेनी है, तो दिस इज द टाइम. आप मन चाही चीज़ इस टाइम पे खरीद सकते हैं। लेकिन फिर भी कोशिश कीजिए कि आप लोन ना लेना पड़े इस समय पे। लोन जब अगर आप लेते हैं इस समय पे तो थोड़ा सा हो सकता है कि आप ओवर द बोर्ड चले जाएं, क्योंकि Jupiter makes you want big things in life. थोड़ा सा अगर बजट के हिसाब से चलेंगे, बजट के अंदर चलेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। दो छोटी छोटी remedies आपके लिए भी।
पीले फूलों के साथ अपने रूम को, अपने ऑफिस को डेकोर कीजिए। अपने फ़ोन पे पीले रंग का वॉलपेपर, सनफ्लावर का वॉलपेपर ज़रूर लगा के रखिए। That will be very beneficial for you. और इसके अलावा आप अपनी वाणी में अपने गुरु का नाम या शब्द या भजन, कीर्तन, आरती, जिस भी प्रेयर को आप मानते हैं वो ज़रूर कीजिए। जितना आप अपनी आवाज़ को खुद को सुनेंगे और इसमें भजन आरती करेंगे, उतनी ज़्यादा आपको मेंटल सेटिस्फैक्शन मिलेगी और आपके घर के अंदर प्रॉस्पेरिटी ज़रूर आएगी। अगली राशि है Capricorn, which is governed by Saturn. Again बहुत अच्छा समय है। Jupiter and Saturn is great for financial success. तो बहुत सारा पैसा आपकी तरफ आ सकता है अगर आप ध्यान से अपने फाइनेंसेस को प्लान करें, लेकिन खुद से प्लान ना करें, किसी एक्सपर्ट की गाइडेंस ज़रूर लें। गुरु जो है लर्निंग फेज है, प्रोफेशनल गाइडेंस को दर्शाता है। तो किसी भी अगर आप फाइनेंशियल गुरु के साथ बैठ के, इन्वेस्टमेंट एडवाइजर के साथ बैठ के अगर प्लानिंग करेंगे तो इस समय पे आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। और आज की की गई सक्सेस ज़िंदगी भर मुनाफा देती है। मैं पहले बता चुका हूँ, जुपिटर जब रेट्रोग्रेड हो तो फाइनेंशियली अपने आप को साउंड कर लीजिए। इस समय का संभाला हुआ पैसा ज़िंदगी भर आपको मुनाफा कमा के देता है। इसके अलावा नई जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के लिए भी ये समय बहुत अच्छा है, अप्लाई कीजिए, रिजल्ट आपको अपने आप मिलेगा। ट्यूसडे या थर्सडे के दिन अगर आप अपनी एप्लीकेशन सबमिट करते हैं तो आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल सकता है। दो छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है आपको। नंगे पांव घास पे ज़रूर चलिए और उगते हुए सूरज को ज़रूर देखिए। ये दो छोटी रेमेडीज़ आप करेंगे तो आपको फ़ायदा इस समय का ज़्यादा मिलेगा। आगे बात करते हैं हम अक्वेरियस की। अक्वेरियस जो है it is again governed by Saturn और बहुत ही कमाल की राशि है, क्योंकि अक्वेरियस के जो लोग होते हैं ज़िद्दी होते हैं। इन्हें अगर कोई चीज़ चाहिए तो वो चाहिए, किसी भी कीमत पे चाहिए। और ये वो समय है जब आपको ज़िद करनी चाहिए, ये वो समय है जब आपको तैयारी अपनी जो है जीत की वो दिखानी है। तो आप इस समय पे बहुत सारी फाइनेंशियल सक्सेस अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकते हैं, नई जॉब अपॉर्चुनिटीज अट्रैक्ट कर सकते हैं, जॉब में प्रमोशन मिल सकता है, बिजनेस को बढ़ा सकते हैं, नई शादी हो सकती है। बस करना क्या है कि सुबह 10 मिनट उठ के आपको प्राणायाम करना है। You have to balance your energies early on in the morning. आप देखेंगे कि सारा दिन आपका बहुत अच्छा निकलेगा और साथ ही साथ आप लाइफ में आगे ग्रो करते जाएंगे। थर्सडे के दिन अगर 12 केले अगर डोनेट करें, that is also very beneficial for your relationships और साथ में घर के अंदर खुशहाली भी ये आपके लेके आएगा। आखिरी राशि की बारी आ गई पाइसिस की, which is again governed by Jupiter. Pisces के लोग बहुत क्रिएटिव होते हैं, आर्टिस्टिक होते हैं, दिल के बहुत साफ होते हैं और इस समय पे आपका इमोशनल अप्स एंड डाउन ज़्यादा हो सकते हैं। तो अपने मन की बातों को मन में नहीं रखना है, जाके किसी के साथ शेयर कीजिए, पुराने दोस्तों के साथ उठिए बैठिए। और साथ में अगर आपको लगता है कि मैं किसी दोस्त को अपनी जो मन की व्यथा है वो नहीं बता पा रहा हूँ या बता पा रही हूँ, तो थेरेपिस्ट के पास जरूर जाइए। अगर आप ऐसा करते हैं तो देखेंगे मन का प्रेशर हल्का हो जाएगा और आपको ज़िंदगी में आगे बढ़ने में आसानी होगी। This is also a transition phase, transformation phase. अगर आप एक जगह से दूसरी जगह जाना चाहते हैं, फ़ौरन जाने की तैयारी कर रहे हैं या शहर चेंज करने की तैयारी कर रहे हैं, तो भी इसमें आपको सफलता बहुत आसानी से मिल सकती है।
आपने क्या करना है कि रोज़ सुबह एक केसर का तिलक लगाना है और साथ में थर्सडे के दिन गुड़ वाली रोटी अगर आप गाय को खिलाएं तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपके आसपास गाय नहीं है तो आप छोटी-छोटी रोटी करके चिड़िया के लिए भी दाने में रख सकती हैं या रख सकते हैं। ये इन बातों का आप ध्यान रखें। तो ये थी 12 राशि और हमने बताया कि जुपिटर का प्रभाव इन 12 राशियों पे फॉर द नेक्स्ट 140 डेज कैसा रहने वाला है। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया कि क्या चेंजेस आप अपनी लाइफ में एक्सपेक्ट कर सकते हैं और वो क्या छोटी-छोटी remedies हैं अगर आप लाइफ में करें तो डेफिनेटली इस फेज का आप जो रस है वो अपनी ज़िंदगी में हासिल कर सकेंगे। And this phase actually is very good for financial growth. जो लोग समझ जाएंगे वो समझ जाएंगे। मैं हमेशा कहता हूँ कि जो एक काबिल व्यक्ति है उसे पैसे की तलाश नहीं, उसे मौके की तलाश है। और ये जो समय है आपको मौके से मिलाएगा और जब मौका एक काबिल व्यक्ति के पास आता है तो पैसा तो अपने आप बनता है। बस इन बातों का ध्यान रखिए। I wish you very happy transition of Jupiter for the next 140 days. ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लाता रहूंगा, तो make sure you subscribe to the channel. और अपने मूलांक भाग्यांक की जानकारी आप चाहते हैं तो वो भी इस चैनल पर अवेलेबल है। इसके अलावा आप कौन से टॉपिक्स को चाहते हैं कि मैं कवर करूं, उसका भी सुझाव आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि उसके ऊपर भी जल्द से जल्द आपके लिए वीडियो जरूर लेके आऊँ। अगली वीडियो में जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, God bless, take care and happy manifesting.